हेलो नमस्कार दोस्तों, आप लोगों के लिए फिर से नई job vacancy का अपडेट लेकर आ गया हूं। आज मैं आप लोगों के लिए HDFC bank का job vacancy का अपडेट लेकर आ गया हूं। जी हां दोस्तों, HDFC bank में बम्पर भर्ती आ गई है, बड़ी भर्ती आ गई है, जिसके बारे में आज मैं आपको अपडेट करने वाला हूं, बताने वाला हूं। सो अगर आप लोग बैंक में जॉब करना चाहते हो, अच्छी खासी पोजीशंस पर अच्छी खासी सैलरी के साथ जॉब करना चाहते हो, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना है। इस वीडियो में आपको सारी की सारी जानकारी मिलने वाली है कि यहाँ पर दोस्तों HDFC bank में किस किस पोस्ट पर जॉब आया है, किस किस लोकेशंस पर जॉब आया है, आप लोगों को ऑफिशियल जॉब प्रोफाइल कैसे मिलेगा, कैसे अप्लाई करना है, क्वालिफिकेशंस क्या मांगा गया है, सैलरी क्या मिल सकता है, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। बस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना अगर आप यहाँ पे बैंक में जॉब करना चाहते हो, HDFC bank में जॉब करना चाहते हो। यहाँ पे दोस्तों आपको सारी की सारी जानकारी मिलेगी। एंड आप यहाँ पर भी देख सकते हो HDFC bank में बम्पर भर्ती आ गई है, 2022 की नई भर्ती आ गई है। डायरेक्ट जॉब हो सकता है, डायरेक्ट भर्ती भी हो सकता है, सीधी भर्ती भी हो सकता है। मेल कैंडिडेट, फीमेल कैंडिडेट सभी यहाँ पे HDFC bank में अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए, नौकरी के लिए। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को HDFC bank में हैंडसम सैलरी मिलेगा। सैलरी आपके क्वालिफिकेशन, आपके एक्सपीरियंस और बैंक के रोल के हिसाब से मिलेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे दोस्तों नो फीस है। नो फीस का मतलब यह है कि आप लोग यहाँ पे HDFC bank में फ्री में अप्लाई कर सकते हो, निःशुल्क आवेदन कर सकते हो, कोई भी अप्लाई फीस आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। बाकी कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे ऑफिशियल जॉब प्रोफाइल निकालना है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना है। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं, कभी भी अगर आपको कोई कॉल करके, मेल करके नौकरी के लिए पैसे की मांग करे तो आपको किसी को कोई भी पैसा नहीं देना है। साथ साथ में दोस्तों वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर देना ताकि और लोगों का हेल्प हो सके। अगर आप लोगों को HDFC bank का जॉब का डिटेल निकालना है, ऑफिशियल जॉब प्रोफाइल निकालना है, तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में सर्च कर लीजिएगा Pixel Tech job, P I X E L Pixel T E C H tech J O B इतना टाइप करना है। जैसे आप यहाँ पे पिक्सल टेक जॉब सर्च करोगे तो यहाँ पर जो टॉप पे वेबसाइट आएगा ये वाला pixel tech job, domain name भी देख सकते हो pixel tech one two dot blogspot dot com. आपको यहाँ पे दोस्तों pixel tech one two dot blogspot dot com वाले पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग हमारी वेबसाइट पर आ जाओगे, जहाँ पे दोस्तों आपको ढेर सारा job vacancy का अपडेट देखने को मिलेगा। दोस्तों इस वेबसाइट पे गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के बारे में अपडेट किया जाता है। हमें क्या करना था, हमें यहाँ पे दोस्तों HDFC bank का जॉब का डिटेल निकालना है, जो कि यहाँ पे दोस्तों आपको वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है, हमारी वेबसाइट पे आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आप सर्च कर लेना HDFC। जैसे आप यहाँ पे HDFC search करोगे तो आपको यहाँ पे HDFC का जॉब देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे करना क्या है, आपको लेटेस्ट जॉब पे क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये 17 फरवरी को अपडेट किया गया है HDFC bank का recruitment, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने जॉब का सारा का सारा डिटेल आ जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं। इसके साथ साथ नीचे की तरफ आपको अप्लाई का लिंक वगैरह भी मिल जाएगा। चलिए दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग से अपडेट करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो HDFC bank के जॉब के बारे में अपडेट किया गया है, न्यू recruitment है, अबाउट आर्टिकल यहाँ पे दिया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है जो कि HDFC bank limited होने वाला है। और यहाँ पे टोटल वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों टेन थाउजेंड से ज़्यादा वैकेंसीज यहाँ पे है। यानी कि दोस्तों आपको HDFC bank में जॉब की कमी, पोजीशंस की कमी नहीं होने वाली है। काफ़ी सारे पोस्टों पे, काफ़ी सारे लोकेशंस पे जॉब निकाला गया है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो लोकेशंस देख सकते हो जो कि ऑल इंडिया होने वाला है, आपको काफ़ी सारे लोकेशंस पे जॉब मिलेगा। ओपनिंग देख सकते हो जो कि काफ़ी सारे कैटेगरी में, काफ़ी सारे पोजीशंस में जॉब है, जैसे कि एनालिटिक्स में है, असिस्टेंट मैनेजर में है, ब्रांच मैनेजर में है, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर में है, क्लर्क में है, कलेक्शन ऑफिसर्स में है, कस्टम रिलेशनशिप मैनेजर में है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में भी जॉब देखने को मिलेगा, फाइनेंस एंड अकाउंटिंग में है, जनरल मैनेजर में है, मैनेजर में है, ऐसे ऐसे करके काफ़ी सारे कैटेगरी में काफ़ी सारे पोजीशंस पे आपको जॉब मिलने वाला है। और यहाँ पे अगर आप अप्लाई की बात करें तो अप्लाई मोड यहाँ पे ऑनलाइन होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को HDFC bank में ऑनलाइन अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है आगे इसकी भी जानकारी आपको मिलने वाला है। इसके साथ साथ बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में तो यहाँ पे दोस्तों ऑल इंडिया के कैंडिडेट मेल फीमेल बोथ सभी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों एज लिमिट की अगर हम बात करें तो मिनिमम यहाँ पे एटीन प्लस मांगा गया है, अट्ठारह से पचास वर्ष तक का एज लिमिट यहाँ पे रखा गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग ऑफिशियल जॉब प्रोफाइल निकाल सकते हो जो कि आगे आपको मिलने वाला है। और अगर हम बात करें सैलरी के बारे में तो सैलरी गुड सैलरी मिलेगा अकॉर्डिंग आपके पोस्ट। और यहाँ पे जैसा आपके पास पोजीशंस रहेगा, मतलब आप जिस पोजीशंस पे जॉब करोगे उसी के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगा, बैंक के रूल के हिसाब से मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आप लोगों का टेस्ट इंटरव्यू के दौरान आपका सिलेक्शन हो सकता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों दसवीं पास भी अप्लाई कर सकता है, बारहवीं पास भी अप्लाई कर सकता है, ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। हर एक पोस्ट पे अलग अलग क्वालिफिकेशंस रखा गया है जो कि जानकारी आपको ऑफिशियल जॉब प्रोफाइल में मिल जाएगा। अप्लीकेशन फ़ीस के बारे में मैंने पहले भी बता दिया था कि आप लोग HDFC bank में फ्री में अप्लाई कर सकते हो, कोई भी अप्लाई फीस आवेदन शुल्क नहीं लगने वाला है। ये दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है। इसके साथ साथ डेट की बात करें, आवेदन का अंतिम तिथि और स्टार्टिंग डेट की बात करें तो यहाँ पे स्टार्टिंग डेट ऑलरेडी स्टार्ट है, मतलब आवेदन चल रहा है, फटाफट कर लो। और क्लोजिंग डेट तो यहाँ पे शो नहीं किया गया है, लेकिन आप फटाफट कर लो, हो सकता है जल्दी से जल्दी क्लोज भी हो सकता है, ऐसा कुछ यहाँ पे नोटिस नहीं है। इसके साथ साथ यहाँ पे how to apply की बात करें तो how to apply मैं आपको आगे बताऊँगा कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको लिंक मिल जाएगा जिसमें आपको अप्लाई का लिंक और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक वगैरह और ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक वगैरह भी मिल जाएगा। सो अगर आपको अप्लाई करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करना। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने एक पेज आ जाएगा, एक वेबसाइट आ जाएगा जो कि होता है HDFC bank का कैरियर का पेज, जॉब का पेज, जैसा कि देख सकते हो। दोस्तों इस पेज पे आने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो HDFC bank का ये वेबसाइट है। यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है, स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सप्लोर अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह दिया गया है। इसके साथ साथ नीचे की तरफ आपको एक बटन मिलेगा click here to apply now का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने फिर से एक न्यू पेज आएगा, जहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है यहाँ पर व्यू ऑल jobs पे। जैसे आप यहाँ पे व्यू ऑल jobs पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने ढेर सारा job vacancy का अपडेट आ जाएगा, जैसा कि देख सकते हो। टोटल यहाँ पे दोस्तों बारह हज़ार से ज़्यादा यहाँ पे ओपनिंग है, यानी कि दोस्तों HDFC बैंक में आपको काफ़ी सारे पोजीशंस पे जॉब मिलने वाला है, जैसा कि देख सकते हो। और ये जो भी जॉब है ना, बिल्कुल लेटेस्ट है, अभी हाल फिलहाल के डेट में अपडेट किया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पे टाइटल, लोकेशंस, कीवर्ड, कोड देके यहाँ पे जॉब सर्च कर सकते हो और यहाँ से फिल्टर भी यूज़ कर सकते हो। फिल्टर का मतलब यह है कि आप टाइटल यहाँ पे सर्च कर सकते हो जैसा आप जॉब ढूंढ रहे हो, स्टेट सेलेक्ट कर सकते हो जिस स्टेट में आप जॉब ढूंढ रहे हो, सिटी भी सिलेक्ट कर सकते हो, एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जॉब सर्च कर सकते हो, जॉब का कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हो, आपको किस कैटेगरी में जॉब चाहिए वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट वगैरह कर सकते हो। सो यहाँ पे अगर आप फिल्टर यूज़ करना चाहते हो तो कर लेना। इसके साथ साथ नीचे की तरफ देखोगे तो यहाँ पे आपको जॉब देखने को मिलेगा। सो करना क्या है, अगर आपको इनमें से किसी भी पोस्ट पे अप्लाई करना है या फिर आपको किसी भी पोस्ट का डिटेल निकालना है तो आपको उस पर क्लिक करना है। मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ब्रांच मैनेजर का जॉब है जो कि कोटा राजस्थान का जॉब है। अगर इसके लिए मेरे को अप्लाई करना है या फिर इस पोस्ट का हमें डिटेल ही निकालना है तो हमें इस पर क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस पोस्ट का, इस पोजीशंस का ऑफिशियल जॉब प्रोफाइल आ जाएगा, यानी कि जॉब का सारा का सारा डिटेल आ जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो पोजीशंस का नेम है, लोकेशंस का डिटेल है, एक्सपीरियंस का डिटेल है और यहाँ पे जॉब का डिस्क्रिप्शन है, जिसमें आपको सारा का सारा डिटेल मिल जाएगा, जैसे कि क्वालिफिकेशंस क्या मांगा गया है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होगा, स्किल्स क्या रिक्वायर्ड है, सब कुछ देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको अप्लाई का लिंक भी मिल जाएगा, अप्लाई का बटन भी मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके बिल्कुल फ्री में यहाँ पे HDFC bank में जॉब के लिए, नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पे फीस नहीं लगने वाला है। इसके साथ साथ ऐसा भी नहीं कि जिस पोस्ट पे मैं बोलूँ आप उसी पे अप्लाई कर दो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सबसे पहले आप ये देख लेना कि आप किस पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हो, आपने किस फील्ड का पढ़ाई किया है या फिर आप किस फील्ड में वर्क करना चाहते हो। ये सब देखने के बाद ही आपको अप्लाई करना है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने जॉब का प्रोफाइल आ जाएगा, जिसमें आपको सारा का सारा डिटेल मिल जाएगा, जो कि आपको ध्यान से पढ़ना है। और अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको अप्लाई का बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके बिल्कुल फ्री में यहाँ पे HDFC bank में जॉब के लिए, नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो। सो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप करके बता दिया है। फिर भी कुछ डाउट है तो कमेंट में बता दीजिएगा। और हाँ, मैं आपको रिपीट कर दूँ यार, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो प्लीज़ लाइक शेयर करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि नई नई जॉब की अपडेट मिलने लगे। और अब हम मिलेंगे किसी नई जॉब अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.